कुछ चीजों के साथ हमारी जो बॉडी है वो रिएक्ट करती है, उसको हम एलर्जी बोलते हैं। एलर्जी का नाम हम देते हैं उसको, जब भी कोई चीज के प्रति हमारी बॉडी रिएक्ट करती है। जो चीज अजीब लगे, अजनबी लगे, या जिस चीज को पसंद ना करे शरीर, उसके प्रति जो रिएक्शन होता है उसको अपनी भाषा में हम लोग या डॉक्टरी भाषा में कहा जाता है एलर्जी। तो एलर्जी कैसे हो सकती है? बहुत सारी चीजें, बहुत सारे तरीके हैं जिससे एलर्जी हो जाती है। नॉर्मली हमने देखा है कई कई लोगों को अलग अलग तरीके से, और ये बड़ी कॉन्टिन्यूअस देखा गया है, बहुत लंबे समय तक भी ये एलर्जी बनी रहती है। तो इसमें क्या सिम्टम होते हैं, क्या परेशानियां महसूस होती हैं? सबसे पहले कुछ लोगों को बहुत ज्यादा सांस लेने में तकलीफ महसूस होती है यदि किसी को किसी चीज से एलर्जी है तो। कभी कभी देखा जाता है कि हाथों में, पैरों में बहुत ज्यादा खुजली जैसी इचिंग होनी शुरू हो जाती है। ऐसा लगता है कि यहाँ भी खुजली, वहां भी खुजली, पूरे शरीर में हर जगह खुजली खुजली जैसे महसूस होती है। कुछ लोगों की नाक से पानी गिरने लग जाता है, यदि एलर्जी की फीलिंग हो रही है तो नाक से पानी जाने शुरू हो जाता है, नाक से बार बार पानी जाता है, रुकना मुश्किल हो जाता है। कभी कभी इस तरीके से भी रिएक्शन मिलता है कि जैसे किसी को कोई बहुत ज्यादा रोशनी से या साउंड से या किसी स्मेल से एलर्जी है तो हेडेक होना शुरू हो जाता है, बहुत ही तेज हेडेक होना यानी सर दर्द होना शुरू हो जाता है। आंखों से पानी जाना भी एक एलर्जी का लक्षण है, और बहुत ज्यादा शरीर के ऊपर इस तरीके के रैशेज हो जाना, ये सारी चीजें एलर्जी को दर्शाते हैं कि शरीर को वो चीज पसंद नहीं है, शरीर उस चीज को पसंद नहीं कर रहा है। तो ये जो एलर्जी है ये क्यों होती है, इसके कारण क्या होते हैं? ज्यादातर आपने देखा होगा जब मौसम चेंज होता है, सर्दियां होती हैं या गर्मियां होती हैं, तब भी बहुत सारे लोगों को एक और एलर्जी है जो बड़ी कॉमन देखी जाती है और आप सब ने कभी ना कभी जरूर महसूस की होगी कि सर्दी जुकाम हो जाता है। और ये जो प्रोसेस होता है ये लगभग 3 दिन तक चलता है, ये रुकता नहीं है। एक बार शुरू हुई तो छींकें आती शुरू हो जाएंगी, नाक में से पानी, आंखों में से पानी, बार बार इस तरीके की परेशानी, और ये बढ़ती जाती है और ये 3 दिन में अपने आप ठीक भी हो जाती है। आप कितनी भी उस पर दवाई लें या कुछ लें, उसका असर इतना नहीं दिखाई देता और आपको वो 3 दिन के बाद अपने आप ही कंप्लीट हो जाता है वो पूरा चक्र। तो कफ और कोल्ड जो है ये भी एक तरह का हमारा बॉडी का रिएक्शन है, एक एलर्जी है जो कि बहुत कॉमन है और हर परिवार में हर सदस्य को ये चीज कभी ना कभी तंग करती है।
अब इस चीज के लिए अगर हम बात करें, इस एलर्जी की अगर हम बात करें तो इसमें कई बारी इस टाइप की एलर्जी होने के लिए जैसे फूड एलर्जी भी आपने जानी होगी। कई लोग तो कुछ ऐसा कुछ खा लें जो कि बिल्कुल उनको तुरंत खाते ही रिएक्शन दिखता है, उनको लगता है कि अरे ये क्या हो गया, एकदम शरीर उस पे एलर्जी जैसा रिएक्शन। कई लोगों को जैसे नींबू होता है, दूध से भी एलर्जी होती है। कई बच्चों को देखा गया है बिल्कुल दूध पीते ही उनको प्रॉब्लम हो जाती है, उनका पूरा सिस्टम डिस्टर्ब हो जाता है। इसी तरीके से कुछ मेडिसिन से भी लोगों को एलर्जी होती है, कुछ ऐसी टैबलेट्स हैं उनसे भी एलर्जी है। इस तरीके से कई पेट्स से भी एलर्जी होती है। यदि कुत्ते या बिल्ली के साथ अगर थोड़ा सा भी उनका टच हो जाए तो उनके पूरे शरीर पे खारिश होना शुरू हो जाती है। कई बार किसी मच्छर या मक्खी या इस तरीके के छोटे जीव कीट से भी बहुत ज्यादा एलर्जी होती है। तो ये एलर्जी को किसी भी तरीके से किसी भी एंगल पे हमारे शरीर के साथ देखा जाता है। और खाने पीने की जैसे मैंने चीजें बताई उससे भी एलर्जी है। कई लोगों को नॉनवेज से भी गलती से भी खा लें, वो नहीं खा रहे, उन्हें अनजाने में भी खा लिया तो उनके शरीर से उनको रिएक्शन आना शुरू हो जाएगा। तो इस एलर्जी में इस किसी भी तरीके का जो बॉडी का हमारा रिएक्शन है, जैसे मैंने बताया कि बहुत ज्यादा छींके आना, नाक बहने लग जाना, अगर ज्यादा प्रॉब्लम है, अगर एलर्जी ज्यादा सीवियर है तो बुखार भी आ जाता है। बहुत सारे लोगों को देखा गया है बुखार बहुत आ जाता है, हेडेक बहुत कॉमन बात है। थोड़ी सी भी अगर कोई ऐसी चीज हो रही है जो शरीर को एक्सेप्ट नहीं हो रही तो बहुत जल्दी हेडेक हो जाता है, बार बार हेडेक हो जाता है। गला खराब होना, ये सर्दी जुकाम वाले केस में बहुत नॉर्मली देखा गया है कि गला सूज जाएगा, गला एकदम चौक टाइप का हो जाएगा, अंदर से सूजन आ जाएगी और पूरा का पूरा हमारा जो ये पोर्शन है नाक से लेकर और आप देखेंगे जो गले तक, फेफड़ों तक, पूरे के पूरे इस रास्ते में जो जहां से सांस ली जा रही है वहां पे बहुत ज्यादा रुकावट आ जाती है, बहुत ज्यादा ऐसा फील होता है। और खांसी होना, बार बार जुकाम, छींके आना, ये भी इसमें देखा जाता है। ये रिएक्शन है एलर्जी जो शरीर को है उससे क्या बचाव कैसे किया जा सकता है, इसमें बहुत सावधानी रखते हैं। जिन लोगों को पता चल जाता है कि उन्हें किस चीज की वजह से ये प्रॉब्लम हो जाती है। घर में कभी कभी देखा गया है महिलाएं या पुरुष जो बहुत ज्यादा साफ सफाई वगैरह, अगर उनको साफ सफाई के समय कहीं ज्यादा धूल आ गई नाक में एकदम, तो तुरंत उन्हें एलर्जी हो जाती है। इसी तरीके से अगर ऐसा मौसम है जो जिसमें फूल खिल रहे हैं, कहीं जब बहुत ज्यादा फूल खिल रहे हैं तो फूलों के ऊपर जो पोलन ग्रेन्स होते हैं, जो फूलों के ऊपर होता है, उससे भी कई लोगों को बड़ी एलर्जी होती है। बहुत सारे लोग हैं जो कि कोई भी ऐसी कहीं जा रहे हैं और कोई स्मोकिंग कर रहा है, इस तरीके की कोई बहुत महक वाली चीज लगा रखी है, तो उससे भी एलर्जी हो जाती है। तो उससे बचने का तरीका सोचते हैं कि बचा जाए इससे, धूल मिट्टी से, स्मेल से, किसी भी इस तरीके की चीजों से। अभी इस एलर्जी के लिए हमारे पास क्या उपचार है? अगर हम देखें मार्केट में, अगर देखें डॉक्टर्स के पास जब जाते हैं तो किस तरीके का उपचार हमें मिलता है जिससे इस चीज को ठीक किया जा सकता है। बहुत सारी मेडिसिन इस तरीके से ली जाती हैं, इनहेलर का भी यूज होता है, लेकिन मोस्टली केसेस में ये देखा जाता है कि इससे कुछ समय के लिए कुछ दबता तो है, लेकिन उसके साइड इफेक्ट्स बहुत होते हैं। हमारे ऑर्गन्स जो डेलिकेट ऑर्गन्स हैं, जैसे लिवर वगैरह है, उसके ऊपर, किडनी के ऊपर उसका बड़ा ज्यादा नुकसान होता है, जो हमें दिखाई तो नहीं देता। लेकिन अगर ये चीज हम देखें कि जो लोग बार बार, जिनकी बॉडी की इम्यूनिटी कम है, जिनको एलर्जी परेशान कर रही है, वो बार बार इस तरीके की मेडिसिन ले रहे हैं, तो उससे उनका जो इम्यूनिटी लेवल है, उनका जो ऑर्गन्स का जो हेल्थ है, वो बहुत ज्यादा खराब हो रही है। और ऐसी बहुत सारी दवाइयां मिल जाती हैं मार्केट में और वो ले लेते हैं जल्दी जल्दी। तो ये जो प्रॉब्लम्स है, ये जो हम दवाइयां ले लेते हैं जाके केमिस्ट से और खा लेते हैं और कुछ देर के लिए हमें लगता है कि आराम आ गया, लेकिन ये आराम नहीं आता, ये बल्कि हमारे शरीर के लिए नुकसानदेह होता है। और बीमारी को, जो शरीर की तकलीफ है, वो तो बिल्कुल भी खत्म नहीं होती। और ये जो दवाइयां जितनी भी लेते हैं, इसमें एक तरह से नींद आती है, एक तरह से हमारा शरीर थक जाता है, टूट सा जाता है। और बच्चों को भी ऐसे सिरप है जैसे सर्दी जुकाम के लिए भी होते हैं, उसमें अल्कोहल होता है। आपको मालूम है जितने ये सिरप होते हैं जो कि सर्दी जुकाम वगैरह के लिए दिए जाते हैं बच्चों को भी, बड़ों को भी, उसमें कई लोग जो कि नशा करने के आदी होते हैं, नशे की जगह पे यदि उन्हें नशा नहीं मिल पा रहा है, यदि उन्हें इस तरीके का अल्कोहल नहीं मिल पा रहा है, तो इस तरीके के सिरप लेके भी वो अपने नशे को करते हैं। इसका मतलब कितना नुकसानदेह है, एक तरह का नशा है जो कि इस कंडीशन में दिया जाता है। तो अभी यहाँ पर हमारे पास बहुत बड़ा खजाना है प्रकृति में, आयुर्वेद के माध्यम से, और यदि इसका हम लाभ उठा रहे हैं, इसका हम फायदा ले रहे हैं, तो बहुत ही प्राकृतिक तरीके से आपका ट्रीटमेंट भी हो जाएगा एलर्जी का, आपके शरीर को भी फायदा मिलेगा और इम्यूनिटी भी बेहतर हो जाएगी। आगे से जो इसकी जो स्थिति है दोबारा दोबारा होने की, ये कम हो जाएगी और आपको इसका बड़ा फायदा मिल सकता है। तो कुछ बहुत ही शानदार हर्ब्स हैं, कुछ जड़ी बूटियां हैं जो इम्यूनिटी को तो बढ़ाती हैं, हमारे शरीर में जो एलर्जी है, जो रिएक्शन होता है, मस्ट सेल्स जो फूटते हैं और जो उसमें से हिस्टामाइन रिलीज होता है, जिसकी वजह से ये बहुत सारी कंडीशंस देखने को मिलती हैं, उसके ऊपर भी ये जड़ी बूटियां बहुत ही नेचुरल तरीके से काम करती हैं। मस्ट सेल्स को फटने से रोकना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज। जितनी भी मेडिसिन आप लेंगे ये मस्ट सेल्स को फटने से नहीं रोक पाती हैं। ये जो हिस्टामाइन रिलीज होता है इसको बाहर निकलने का सपोर्ट नहीं कर पाती है, जो कि तुरंत बाहर जाना चाहिए। तो ये कुछ प्रकृति में है, जैसे तुलसी, हम लोग जानते हैं इसको, इसके बारे में बहुत अच्छे से आप जानते हैं। तुलसी हर घर में होती है और तो चाय के अंदर तुलसी, काढ़े के अंदर तुलसी पीते हैं। क्यों पीते हैं? क्योंकि ये हमारे शरीर को बहुत बड़ी ताकत देती है। इन्फेक्शन किसी भी तरीके का होगा तो इन्फेक्शन से लड़ने की ताकत देती है। तुलसी का एक और बहुत सुंदर गुण है दिमाग को शांत रखने का। बहुत ही बढ़िया तरह से माइंड रिलैक्स होता है और जो भी खांसी जुकाम इस तरीके का कोई बैक्टीरिया है शरीर में तो उसको भी ये खत्म कर देती है। इसके अलावा एक और बहुत ही सुंदर, बहुत ही शानदार जड़ी बूटी है वसाका। ये भी अगर सर्दी जुकाम में क्या होता है, अंदर कफ बलगम होने लगता है, उसको बाहर निकालने में मदद करती है। और खांसी का ये जो सर्दी जुकाम में, खांसी में जो भी बैक्टीरिया शरीर के अंदर पनप रहे हैं उनको भी खत्म करती है। यष्टि मधु, यष्टि मधु हमारी इम्यूनिटी के लिए बहुत कारगर है, इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करती है। और जिस भी कारण से एलर्जी हुई है, मैंने बहुत सारे कारण आपको बताए, कारण कोई भी हुआ हो, लेकिन ये एक ऐसी हर्ब है जो कि उस कारण के ऊपर काम करती है, उस कारण को खत्म करने का बहुत ही सुंदर तरीके से बॉडी के साथ सपोर्ट करती है। और जिन लोगों को गले में बहुत खराश होती है, बहुत जल्दी हो जाती है, थोड़ा सा इन्फेक्शन भी उनको गले की खराश की तरफ ले जाता है, उसके लिए भी यष्टि मधु बहुत सपोर्ट करती है। इसके अलावा एक और बहुत शानदार जड़ी बूटी है कंटकारी। कंटकारी जो है ये भी इन्फेक्शन के ऊपर काम करती है और एलर्जी को खत्म करने का बहुत बड़ा बेहतरीन सपोर्ट करती है। पीपली हमारे घरों में होती है, पुराने जमाने में तो ये बहुत नॉर्मल बात थी, लेकिन पीपली को भी इम्यूनिटी को बहुत बेहतर करने के लिए बहुत ही बढ़िया तरीके से सपोर्ट के रूप में देखा जा सकता है। और जो भी हमारा कफ का इन्फेक्शन हुआ है, गले की सूजन है, इसके अंदर भी पहले जमाने में छोटे छोटे बच्चों को भी ये पीपली वगैरह का पाउडर बना के पीस के और किसी भी चीज में, शहद में उसमें मिलाकर दे दिया जाता था। तो ये भी गले की सूजन के लिए, उसके लिए बहुत बढ़िया काम करती है। तो यदि हम देखें तो हमारी प्रकृति में तुलसी है, वसाका है, यष्टि मधु है, कंटकारी है, पीपली है, ये ऐसी हर्ब्स हैं, ये ऐसी जड़ी बूटियां हैं, ये ऐसी शानदार प्राकृतिक संपदा है जो हमारे शरीर को किसी भी प्रकार का, कोई भी किसी भी तरीके का यदि इन्फेक्शन है, यदि एलर्जी है, उससे बचाती हैं और हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाते हुए हमारे शरीर को पूरी तरह से उस एलर्जी से स्वतंत्रता दिलाती हैं। तो हमारे पास क्या है इसके लिए, हमारे साइंटिस्ट ने, हमारे शानदार वैज्ञानिकों ने, हमारे डॉक्टर्स ने जो तैयार किया है सिरप, ऐसा मिश्रण तैयार किया है जो किसी भी तरीके की एलर्जी हो, चाहे उसमें सर्दी जुकाम हो, चाहे और कोई एलर्जी हो गई हो, बहुत ही शानदार तरीके से ये सर्दी जुकाम से, एलर्जी से दूर करता है और उसका नाम है कफनिल। एक छोटी सी शानदार सी बॉटल है और ये जो है ये एक बहुत ही शानदार उपचार है। अपने घर में जरूर इसको रखिए ताकि कोई भी एलर्जी, किसी भी तरीके की एलर्जी होगी, ये पूरी तरह से रिलीफ दिला देगी। और एक ऐसा ब्रांड का ये हमारा प्रोडक्ट है जिसपे हम गर्व करते हैं। कोई भी किसी भी तरीके का यदि कभी भी आपको महसूस हो, सर्दी जुकाम खांसी के लिए तो है ही, किसी भी तरीके का कफ जमा हो जाएगा अंदर तो उसे बाहर निकालेगी, ठंडक जैसा महसूस कराएगी। गले में भी यदि कोई खराश है तो उससे राहत मिलेगी, मन बहुत शांत होगा, दिमाग में जो उलझन हो जाती है एलर्जी के समय पे उससे आपको बहुत आराम मिलेगा। जलन अगर किसी तरीके की हो रही है कहीं पर भी, स्किन में, बॉडी में, कहीं पर भी, उसके लिए भी आपको ये बहुत आराम देगी। ये जितनी भी है इसके अंदर बहुत सारी और भी चीजें डाली गई हैं, सब बहुत ही शानदार ये सिरप है और इसके अंदर आपको हर तरीके की ये इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए बहुत कारगर है। आपके शरीर के ऊपर एक तरह का ये कवच बन जाता है और गले की खराश जो कि बहुत कॉमन देखा जाता है सर्दी जुकाम में, वो भी ठीक हो जाता है। तो सारे तरीके के फायदे आपको इस सिरप के माध्यम से मिलेंगे। और जो तकलीफें जो हो जाती हैं एलर्जी के टाइम पे और जिसे मेडिसिन की तरफ हम भागते हैं कि जल्दी से कोई केमिस्ट से ले लें और यूज करें, उसका जो नुकसान बहुत बड़ा है हमारे डेलिकेट ऑर्गन्स के लिए, उससे बच जाते हैं। बैक्टीरिया से जो भी किसी तरीके का है, इससे आपको राहत मिलती है। और सभी लोग जानते हैं, चम्मच 2 चम्मच आपको सुबह शाम को दोनों टाइम लेना है, जब तक आप पूरी तरह से अपनी उस एलर्जी से फ्री ना हो जाएं। कोई भी बच्चा, बड़ा, बुजुर्ग सब इसको यूज कर सकते हैं। और खास बात क्या है कि डायबिटीज के भी अगर कोई पेशेंट है और उनको भी प्रॉब्लम हुई है तो वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत ही बढ़िया तरीके से ये सारी जड़ी बूटियों का मिश्रण, ये कफनिल प्रोडक्ट हमारा बहुत ही शानदार है। आप इसका बहुत बहुत ही बेहतरीन तरीके से फायदा लीजिए और बहुत ही शानदार तरीके से अपने घर के हर व्यक्ति के स्वास्थ्य को आप अति उत्तम कर सकते हैं, बहुत बेहतरीन कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट, एक छोटी सी शीशी, लेकिन ये हर घर में होनी चाहिए। और मैं यहाँ देखना चाहती हूँ चैट में जरा कि कितने लोगों के घरों में है या अभी तक आप लोगों ने इसका इस्तेमाल करके देखा है। एक बार जरा जूम हैंड रेज करेंगे दिखाएंगे अपनी कि आप लोग जानते हैं इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल क्या होता है, आप जानते हैं इसका टेस्ट क्या होता है, आप जानते हैं इसका फायदा कैसे लिया जाता है, आप जानते हैं आपके परिवार के लिए एक बहुत ही जरूरी चीज है, बहुत ही सुरक्षित है, बहुत ही शानदार है। और सर्दी जुकाम हर घर में आ जाता है, कब घुस जाता है, किस सीजन में कैसे आ जाता है हमें पता भी नहीं चलता, और इससे सब लोग आहत हो जाते हैं, हर एक को, बड़े हो या छोटे हो, किसी न किसी तरीके से इससे हम प्रभावित होते हैं कि हम सर्दी जुकाम, एलर्जी, इस तरह की परेशानियों में आ जाते हैं। और इसके अंदर जो जड़ी बूटियां इतनी शानदार डाली गई हैं, जरा चैट में लिखेंगे कौन कौन सी जड़ी बूटी से बना हुआ है ये हमारा कफनिल का जो सिरप है, कौन कौन सी जड़ी बूटी है, जरा एक बार देखें किस किस को याद रहे कौन कौन सी जड़ी बूटी इसके अंदर डाली गई है। चैट में देखना चाहती हूँ मैं, आप लिखिए जरा कौन कौन सी जड़ी बूटी है इसमें जो डाली गई है, जैसे कौन कौन सी है देखिए बताइए, कुछ तो याद होंगी, तुलसी याद हो या कुछ और भी याद होगी आपको। Yes very good, Priyanka ma'am तुलसी बता रही हैं, बहुत सुंदर। सीमा मैम कांतकारी, यस। देखिए ये नाम भले ही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन फिर भी हमें पता रहता है कि इसके अंदर क्या डाला है। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। Rohit Kumar ji, yes, yes T Madhu, Vasaka, Lal Kishan Sharma ji, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। देखिए पीपली, बहुत सुंदर, yes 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 T Madhu, Vasaka, Peepli, Banafsha, yes, कंतकारी, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत सुंदर। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही हूँ। Thank you very much, thank you, thank you. आपके जूम हैंड दिखाई दे रहे हैं, आपका जो इसमें चैट में जो इतना सब कुछ दिखाई दे रहा है। Rajkumar ji, yes very good. हमारे फौजी साहब, आप सबका इसमें बहुत सुंदर नॉलेज दिखाई दे रही है और सब लोग इसका भरपूर